सभी ग्रह अपना रासी परिवर्तन अथ्वा नच्छत्र परिवर्तन करते हैं नौ ग्रहों के राजा सूरी रासी परिवर्तन के साथ साथ नच्छत्र परिवर्तन भी करते हैं सूर्य के नच्छत्र परिवर्तन करने का असर मानो जीवन सहीच सभी बारारासी के जातक पर किसी ना किसी तरह से पढ़ता है हाला कि आपको बताते चलें सूर्य देव शमय शनी के नच्छत्र पुस्प नच्छत्र में विराजमान है और पंचांग के मताबिक दो अगस्त तक इसी नच्छत्र में विराजमान रहेंगे लेकिन दो अगस्त को सूर्य देव पुस्प नच्छत्र से निकल कर असलेशा नच्छत्र में प्रवेश करेंगे सूर्य देव के बुद्ध के नच्छत्र में प्रवेश करने से कुछ रासी के जातक की किस्मत चमक सकती है तो कुछ रासी के जातक के जीवन में कई तरह की समेश्या भी आ सकती है तो चलिए इस रिपोर्ड में जानते हैं सुर के नचतर परिवर्दन से किन रासी के जातक माला माल हो सकते हैं